लास्ट लेक्चर में हमने लैक ऑपरॉन के बारे में बेसिक चीज़ें डिस्कस की थी। इस लेक्चर में हम बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ Lac operon के बारे में कि Lac operon का मैकेनिज्म कैसे है। तो देखिए, Lac operon क्योंकि इंड्यूसिबल ऑपरॉन है तो नॉर्मली इसके जीन का एक्सप्रेशन ऑफ रहता है, लेकिन जब इसको इंड्यूसर मिलता है तो जीन का एक्सप्रेशन क्या हो जाता है, ऑन हो जाता है। तो यही दोनों कंडीशंस हम लेके चलने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इन एब्सेंस ऑफ इंड्यूसर, कि जब इंड्यूसर एब्सेंट है तो क्या होगा, और सेकंड कंडीशन फिर हम बात करेंगे इन प्रेजेंस ऑफ इंड्यूसर। तो ध्यान से देखें, सबसे पहले हमने क्या कहा था, आई रिप्रेजेंट करता है इसके रेगुलेटरी जीन को, तो ये है इसका रेगुलेटरी जीन, यहाँ पे है प्रोमोटर, ये प्रोमोटर रीजन है, ये है ऑपरेटर रीजन, और इसके तीन स्ट्रक्चरल जीन है lac Z, lac Y and lac A. होता क्या है, आई जो जीन है, रेगुलेटरी जीन है, वो कॉन्स्टिट्यूटिवली क्या बनाता है, रिप्रेशर बनाता है लगातार, चाहे इंड्यूसर प्रेजेंट हो या एब्सेंट हो। तो इसने अपने जीन को एक्सप्रेस कराया, पहले रिप्रेशर एमआरएनए बना और फिर रिप्रेशर बन गया। अब क्योंकि इंड्यूसर क्या है, एब्सेंट है, और रिप्रेशर रेगुलेटरी जीन का प्रोडक्ट क्या करता है, ऑपरेटर रीजन के साथ बाइंड करता है, तो ये ऑपरेटर के पास जाएगा और ऑपरेटर को कवर कर देगा। अगर रिप्रेशर ने ऑपरेटर को कवर कर लिया तो आरएनए पॉलीमरेज जो कि प्रोमोटर पे बाइंड करता है can not transcribe Z, Y and A, इनको ट्रांसक्राइब नहीं कर सकता। तो it prevent, इसकी अगर कवरिंग हो जाती है तो ये प्रिवेंट करेगी आरएनए पॉलीमरेज को कि वो ऑपरॉन को ट्रांसक्राइब ना करे, उसको रोकेगी। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि अगर रिप्रेशर ऑपरेटर को कवर कर लेता है तो उसके स्ट्रक्चरल जीन एक्सप्रेस नहीं होंगे। That means gene का एक्सप्रेशन क्या हो गया बेटा, ऑफ हो गया। तो नॉर्मली तो ये वाली सिचुएशन होती है जब इंड्यूसर अवेलेबल नहीं होता है तो जीन का एक्सप्रेशन क्या रहता है बेटा, ऑफ रहता है। अब हम बात करते हैं second situation, that is in presence of inducer. Inducer की प्रेजेंस में क्या होगा, तो इंड्यूसर की प्रेजेंस में देखें, आई जीन यहाँ पे भी वही काम करेगा, रिप्रेशर को बनाएगा, रिप्रेशर एमआरएनए ट्रांसक्राइब हुआ, फिर ट्रांसलेशन होकर के आपका रिप्रेशर बन गया। लेकिन क्योंकि इस बार इंड्यूसर अवेलेबल है तो इंड्यूसर क्या करेगा, रिप्रेशर के साथ बाइंड करेगा और इस रिप्रेशर को इनएक्टिव कर देगा।
मतलब इसकी जो बाइंडिंग साइट होती है जो ऑपरेटर के साथ रिएक्ट करती है उसको कवर कर लेगा, और अगर इसकी बाइंडिंग साइट कवर होगी तो ये रिप्रेसर इनएक्टिव हो जाएगा, that means ये अब ऑपरेटर को कवर नहीं करेगा। और अगर ऑपरेटर कवर्ड नहीं होता है तो प्रोमोटर पे जो आरएनए पॉलीमरेज है वो इसको क्रॉस करके कहाँ जाएगा, स्ट्रक्चरल जीन के पास, और इनको ट्रांसक्राइब करेगा, ट्रांसक्रिप्शन होगा। ट्रांसक्रिप्शन हुआ तो हमारे पास लैक एमआरएनए बना, और लैक एमआरएनए ने ट्रांसलेशन किया, और ट्रांसलेशन करके हमारे पास क्या बन गए, इनके प्रोडक्ट बन गए। तो प्रोडक्ट क्या बने, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया था, लैक जेड ने बनाया beta galactosidase enzyme, lac Y gene ने बनाया परमिएज एंजाइम, और लैक ए ने बनाया ट्रांस एसिटाइलेज। यहाँ पर एक चीज और क्लियर होती है, जैसा कि हमने ट्रांसक्रिप्शन में पढ़ा था कि जो प्रोकैरियोट होते हैं उनका जो स्ट्रक्चरल जीन होता है वो पॉलीसिस्ट्रॉनिक होता है, मतलब मोर देन वन पॉलीपेप्टाइड के लिए कोड करता है। देख लो, इनका जो स्ट्रक्चरल जीन है वो मोर देन वन पॉलीपेप्टाइड के लिए कोड कर रहा है। अगर यूकैरियोटिक होता तो एक ही पॉलीपेप्टाइड बनता, ठीक है, क्योंकि उनमें मोनोसिस्ट्रॉनिक होता है। तो ये चीज ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर इंड्यूसर प्रेजेंट होता है तो इसके स्ट्रक्चरल जीन अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हैं, मतलब जीन का एक्सप्रेशन क्या है बेटा, ऑन है। और अगर इंड्यूसर एब्सेंट है तो जीन का एक्सप्रेशन क्या है, ऑफ है। तो ये चीज आपको याद रखनी पड़ेगी। ये आता है इनका मैकेनिज्म में। अब आता है कंक्लूजन कि इस मैकेनिज्म से हमने क्या कंक्लूजन निकाला। कंक्लूजन क्या है, एक चीज और ध्यान रखना, Lac operon में लैक्टोज इंड्यूसर का काम तभी करेगा जब no other preferred carbon source is present, no other preferred carbon source is present. No other preferred मतलब जैसे कि ग्लूकोज दे दिया, अगर सराउंडिंग में ग्लूकोज दे दिया तो उस केस में लैक्टोज इंड्यूसर का काम नहीं कर पाएगा, मतलब जीन का एक्सप्रेशन ऑन नहीं होगा। ये हमने पहले भी डिस्कस किया था, तो ये चीज ध्यान रखना, लैक्टोज इंड्यूसर का काम तभी करेगा जब कोई और प्रेफर्ड कार्बन सोर्स प्रेजेंट नहीं है। प्रेफर्ड मतलब यूँ नहीं है कि कोई भी, लेकिन ग्लूकोज को वो प्रेफरेंस देता है। कोई प्रेफर्ड कार्बन सोर्स नहीं होना चाहिए, ग्लूकोज नहीं होना चाहिए जिसको बैक्टीरिया क्या दे, प्रेफरेंस दे लैक्टोज के कंपैरिजन में, ठीक है। तो Regulation of lac operon can also be visualized as regulation of enzyme synthesis by its substrate. Substrate क्यों कह रहे हैं, ये लाइन क्यों कह रहे हैं बेटा? जैसा हमने पहले भी देखा है कि लैक ओपरोन जो है इसके केस में जो लैक्टोज है वो बीटा गैलेक्टोसाइडेज के लिए एक सबस्ट्रेट का भी काम कर रहे हैं, कर रहे हैं ना। ये इसको हाइड्रोलाइज करके क्या करेगा, ग्लूकोज और गैलेक्टोज बनाएगा। तो ये क्या कह रहा है, लैक ओपरोन का एक्सप्रेशन किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, लैक्टोज पे। और लैक्टोज क्या है, इसके एक एंजाइम का सबस्ट्रेट है। तो ये क्या कह रहे हैं कि लैक ओपरोन का जो रेगुलेशन है वो enzyme synthesis can also be visualized as regulation of enzyme synthesis by its substrate. In enzyme की सिंथेसिस इस सबस्ट्रेट के ऊपर ही डिपेंड कर रही है, क्योंकि ये किसका भी काम कर रहा है, इंड्यूसर का भी काम कर रहा है। ठीक है, तो कंक्लूजन देख लेते हैं कि क्या कंक्लूजन हम निकालेंगे। पहला कंक्लूजन हम निकालेंगे कि स्विच ऑन या स्विच ऑफ, स्विचिंग ऑन और ऑफ ऑफ the operon, कि ओपरोन स्विच ऑन होगा या स्विच ऑफ होगा वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, लैक्टोज पे डिपेंड कर रहा है। और लैक्टोज क्या है इनके केस में, it is a substrate of beta gal. ये बीटा गैल का सबस्ट्रेट है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज का क्या है, सबस्ट्रेट है। इसलिए लैक्टोज इंड्यूसर का भी काम कर रहे हैं। अगर इंड्यूसर प्रेजेंट है तो जीन का एक्सप्रेशन ऑन है, मतलब वो स्विच ऑन कंडीशन में है। और अगर इंड्यूसर एब्सेंट है तो लैक ओपरोन का एक्सप्रेशन क्या हो रहा है बेटा, ऑफ हो रहा है। ठीक है, तो ये से ध्यान रखना। अच्छा एक चीज और, हमने कह तो दिया कि अगर इंड्यूसर एब्सेंट है तो जीन का एक्सप्रेशन ऑफ हो जाएगा, ये थ्योरेटिकली तो हम कह देते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल ट्रू नहीं होता है। सेकंड कंक्लूजन में हम क्या कहेंगे, a low level of, a low level of expression of lac operon, expression of lac operon has to be present, has to be present in cells all the time, हमेशा। क्यों? क्योंकि अगर इस जीन का एक्सप्रेशन ऑन नहीं होगा तो परमिएज एंजाइम नहीं बनेगा, सारे ही नहीं बनेंगे, लेकिन हमें तो मेनली परमिएज चाहिए ना, बाकी तो हम बाद में भी सिंथेसाइज कर लेंगे। और अगर परमिएज नहीं मिलेगा तो सराउंडिंग से लैक्टोज कभी भी ई कोलाई की बॉडी में एंटर नहीं कर पाएगा, और अगर लैक्टोज बॉडी में एंटर नहीं करेगा तो वो इंड्यूसर का काम भी नहीं करेगा। इसलिए लो लेवल में अगर इंड्यूसर एब्सेंट होता है तो भी लो लेवल में ये जीन एक्सप्रेस होता है प्रैक्टिकली अगर हम देखें, अदरवाइज परमिएज नहीं बनेगा, और परमिएज नहीं बनेगा तो कभी भी लैक्टोज ई कोलाई की बॉडी में एंटर नहीं करेगा। थर्ड कंक्लूजन हम क्या निकालेंगे, यहां पर जो हमने Lac operon का रेगुलेशन पढ़ा, रेगुलेशन ऑफ Lac operon, वो किसकी वजह से हो रहा है? रिप्रेशर की वजह से हो रहा है। कैसे? अगर रिप्रेशर ऑपरेटर को कवर करता है, कवर ऑपरेटर, तो उस केस में तो जीन का एक्सप्रेशन क्या हो रहा है, ऑफ हो रहा है। और अगर ये कवर नहीं करता, क्योंकि ये इनएक्टिव होता, हो जाता है, not covered, तो उस केस में जीन का एक्सप्रेशन क्या हो जाता है, ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे जीन एक्सप्रेस होगा या नहीं होगा वो एक रिप्रेशर पे डिपेंड कर रहा है, इसलिए इस रेगुलेशन को हम बोलेंगे नेगेटिव रेगुलेशन। अगला क्वेश्चन बनता है जो कि इंपॉर्टेंट है कि Lac operon की रेगुलेशन को हम नेगेटिव रेगुलेशन क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो रेगुलेशन हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है, रिप्रेशर की वजह से। हालांकि Lac operon पॉजिटिव रेगुलेशन के कंट्रोल में भी होता है, लेकिन उसका मैकेनिज्म हमारे सिलेबस में नहीं है। हमारे सिलेबस में सिर्फ रिप्रेशर की हेल्प से इसका रेगुलेशन दे रखा है, पॉजिटिव रेगुलेशन हमारे सिलेबस में नहीं है। ठीक है, अब हम आते हैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे जो एनसीईआरटी में एंड एक्सरसाइज में भी दिया हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार बोर्ड एग्जाम्स में आया भी है। क्वेश्चन क्या है? Why does, why does Lac operon shut down, shut down sometime after, sometime after addition of lactose, addition of lactose in the medium. हमने क्या किया, मीडियम, मीडियम मतलब वो आर्टिफिशियल कल्चर मीडिया हमने ई कोलाई को दिया है ताकि वो ग्रो कर सके। तो उसको ग्रो करने के लिए जो हमने कल्चर मीडिया दिया है उस कल्चर मीडिया में हमने लैक्टोज डाला, और जब हमने लैक्टोज को डाला ना तब तो जीन का एक्सप्रेशन क्या हो गया, ऑन हो गया।
लेकिन कुछ टाइम के बाद, after some time, gene expression क्या हो गया बेटा, ऑफ हो गया। जब हमने लैक्टोज डाल दिया था तो जीन परमानेंटली ऑन क्यों नहीं हुआ, जीन का एक्सप्रेशन कुछ टाइम के बाद वो ऑटोमेटिकली ऑफ क्यों हो जाता है? तो इसका का-, कारण क्या है बेटा? इसका कारण है क्योंकि जो लैक्टोज होता है ना वो ड्यूअल रोल प्ले करता है। क्या प्ले करता है? ड्यूअल रोल प्ले करता है। जब हमने स्टार्टिंग में लैक्टोज को डाला तो इस लैक्टोज ने इंड्यूसर का काम किया, कर दिया इंड्यूसर का काम, और इंड्यूसर का काम करते ही जीन का एक्सप्रेशन क्या हो गया, ऑन हो गया। और जीन का एक्सप्रेशन ऑन होते ही एंजाइम बन गया बीटा गैलेक्टोसाइडेज, और एंजाइम बनते ही इसने क्या किया, लैक्टोज को तोड़ दिया, लैक्टोज को हाइड्रोलाइज कर दिया इनटू ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज में। अब लैक्टोज जो इंड्यूसर का काम कर रहा था उसको तो इसने तोड़ दिया, तो that means no more lactose is available as an inducer. अब लैक्टोज कोई भी अवेलेबल ही नहीं होगा, और जब लैक्टोज ही अवेलेबल नहीं है तो इंड्यूसर की एब्सेंस में जीन का एक्सप्रेशन क्या हो जाता है, ऑफ हो जाता है। ठीक है, तो ये था Lac Operon के मैकेनिज्म के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये तीनों के तीनों क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। एक तो यही वाला question, why does lac operon shut down sometime after addition of lactose in the medium. दूसरा question, a very low level of expression of lac operon has to be present in the cell all the time, explain. और तीसरा question, regulation of lac operon is under negative regulation, justify. ये तीनों के तीनों क्वेश्चंस के आंसर आपको अच्छे से याद होने चाहिए, मैकेनिज्म याद होना चाहिए। जरूरी नहीं है कि मैकेनिज्म पूरा पूछे आपसे एग्जामिनर, हाफ भी पूछ सकता है। इंड्यूसर की एब्सेंस में क्या होता है, या फिर पूछ ले इंड्यूसर की प्रेजेंस में क्या होता है, या फिर पूरा भी पूछ ले, उसकी मर्जी है जो भी पूछे, लेकिन आपको ये मैकेनिज्म अच्छे से याद होना चाहिए। One of the most important topic है ये इस चैप्टर का। तो ये आपका Lac Operon आज खत्म हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर में एक ही टॉपिक हमारा इस चैप्टर का बचा है, that is DNA fingerprinting, तो हम उसको डिस्कस करेंगे बेटा।